आप चाहते हैं कि घर में हमेशा सुख, शांति, समृद्धि, आनंद भरा रहे तो गुरुवार के दिन कुछ ऐसे कार्य हैं जो भूल कर भी ना करें। देखिए, धर्म की अगर हम माने, धार्मिक लिहाज से गुरुवार का दिन सबसे ज़्यादा शुभ दिन है, क्योंकि व्यक्ति के जीवन में ग्रहों में अधिक बलशाली ग्रह गुरु ही हैं और ये अगर शुभ फल देने लगे तो जीवन में मान, सम्मान, धन, संतान, सुख, वैवाहिक जीवन का आनंद लगभग सब कुछ प्राप्त होता है। इसीलिए गुरुवार के दिन कुछ ऐसे कार्य हैं जो करने से बचना चाहिए। जैसे कि आप सुबह देर से ना उठें, जल्दी उठ जाएँ, सूर्योदय के लगभग में या फिर पहले ही उठ जाएँ तो अति उत्तम। वैसे लोग लेट नाइट सोते हैं इसलिए शायद नहीं उठ पाते। दूसरी बात, आप धन किसी को भी उधार ना दें गुरुवार के दिन, क्योंकि धन का ही दिन है गुरुवार और आपने किसी को उधार दे दिया तो वापस पैसे जल्दी आपको नहीं मिलेंगे। इस बात का ध्यान रखें। नाखूनों को मत काटिए गुरुवार के दिन, ना ही कटवाइए। चाहे आपके घर में छोटे बच्चे ही क्यों ना हो, किसी का भी नाखून ना काटें। गुरुवार के दिन जो सुहागवती महिलाएँ हैं उनको शैम्पू करके बाल नहीं, यानी कि धोना नहीं चाहिए। और जो पुरुष हैं उनको सेविंग भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि गुरुवार के दिन अगर आप सेविंग करते हैं तो आपके जीवन में धन की मुश्किलें आती हैं। कपड़े धोने से भी बचना चाहिए। वैसे आप चाहें तो देखिए, चाहे हाथ से धोए या फिर मशीन में, लेकिन कपड़े मत धोइएगा गुरुवार के दिन। वैसे आप पानी में इसको निकाल सकते हैं या फिर रख दें, अगले दिन धोइएगा, कोई दिक्कत नहीं है। पोछा भी नहीं लगवाना चाहिए गुरुवार के दिन, ना ही लगाना चाहिए। अब मान लेते हैं आपने लगा लिया, आप भूल गए थे, तब क्या करेंगे? एक पात्र में थोड़ा सा पानी ले लें, उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें और पूरे घर में छिड़काव करें, बाकी बचा हुआ पानी पौधे में डाल दें, दोष कट जाएगा। धन का उधार यानी कि किसी को भी पैसे उधार बिल्कुल भी ना दें, वरना पैसे आपके डूब जाएँगे। और साथ ही साथ गुरुवार के दिन लहसुन प्याज का सेवन भी नहीं करना चाहिए। मांस, मदिरा, मछली, अंडा, कोई भी वस्तु व्यवहार ना करें गुरुवार के दिन, क्योंकि इस दिन अगर आप तामसिक भोजन करते हैं, जैसा कि आपने बृहस्पतिवार कथा में भी देख सुना होगा, पढ़ा होगा आपने कि कैसे इन भोजन का अपनाने से रानी गरीब हो जाती है, राजा गरीब हो जाते हैं और बन बन भटकते हैं। इसलिए कुछ चीज़ों का पालन करें तो बढ़िया रहेगा। जहाँ तक संभव हो आप अच्छा कर्म करें। और इस दिन हल्दी मिला हुआ पानी से नहाने से भाग्य मजबूत होता है। हल्दी डालकर भगवान सूर्य को जल देने से आपके वैवाहिक जीवन में सुख शांति बनी रहती है, आपका संतान तरक्की करता है। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।